जय हिंद दोस्तों, आपका dj classes पे स्वागत है। मैंने जो पिछली क्लास में आपको पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में बताया था, आज मैं आपको पृथ्वी में अक्षांश देशांतर रेखाओं के बारे में बताऊं। आज हमारा टॉपिक है अक्षांश और देशांतर। मित्रों, अक्षांश और देशांतर की अक्षांश देशांतर ये काल्पनिक रेखा होती है जो ग्लोब पर खींची जाती है। वास्तविकता में इसका कोई रोल नहीं होता, वास्तविकता में ये स्थित नहीं होती, लेकिन ये काल्पनिक रेखा है। भूगोलवेत्ताओं ने समय और स्थिति को ज्ञात करने के लिए इनके बारे में इनकी ग्लोब पर, सपोज एक ग्लोब है, ग्लोब पर जो आड़ी रेखा खींची जाती है, आड़ी रेखा खींची जाती है, आड़ी रेखाओं को अक्षांश रेखा कहते हैं। ग्लोब पर जो आड़ी रेखा होती है या क्षैतिज रेखा होती है, अक्षांश रेखा कहते हैं, अक्षांश रेखा कहते हैं। ग्लोब हमें ये आड़ी दिख रही है, ये द्विविमी है। ग्लोब त्रिविमी होता है तो इसे बिल्कुल वर्ताकार शेप में होती है, इसे अक्षांश वृत्त भी बोलते हैं। इसका दूसरा नाम, या इसे अक्षांश वृत्त भी बोलते हैं, अक्षांश वृत्त भी बोलते हैं, वृत्त भी बोलते हैं। ग्लोब पर आड़ी रेखा अक्षांश रेखा कहते हैं, इसे अक्षांश वृत्त भी बोलते हैं। इस, इसी प्रकार इसी प्रकार ग्लोब पर जो खड़ी रेखा होती है ये देशांतर रेखा कहते हैं। ग्लोब पर जो खड़ी रेखा होती है, खड़ी रेखा देशांतर रेखा कहते हैं, देशांतर रेखा कहते हैं या देशांतर वृत्त भी बोलते हैं।
तो हम एक एक चीज को विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अक्षांश की। अक्षांश, अक्षांश दो शब्द से मिलकर बना है, अक्ष प्लस अंश। अक्ष प्लस अंश। ये कोई रेखा है जिससे हम जो कोण अलग अलग डिग्री पर अलग अलग डिग्री पर हम कोण बनाएंगे, ये अलग अलग डिग्री पर कोण बनाएंगे, ये ओ, ये थीटा वन कोण, ये थीटा टू कोण, ये अलग अलग कोण, ये अंश होता है। ये अक्ष और ये अंश। अंश को हम डिग्री में मापते हैं। अंश कोण को किस में मापते हैं? डिग्री में मापते हैं। तो एंगल, कोण, एंगल को मापते हैं डिग्री के अंदर, डिग्री में मापते हैं। कोण को मापते हैं डिग्री में। तो अक्षांश दो शब्द से मिलकर अक्ष प्लस अंश। अंश इसमें बताइए डिग्री, अलग अलग डिग्री ये है अपना एंगल है। अब हम बात करते हैं, सबसे पहले ग्लोब पर बात करते हैं। पृथ्वी का मॉडल वो कहलाता है ग्लोब। ग्लोब के मध्य से, पृथ्वी के मध्य से जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पास होती है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, अक्षांश रेखा पास होती है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पास होती है। इसे भूमध्य रेखा भी बोलते हैं, भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा बोलते हैं। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को भूमध्य रेखा बोलते हैं। इसका एक नाम और है, विषुवत रेखा भी बोलते हैं इसको, विषुवत रेखा भी बोलते हैं। इंग्लिश में से इक्वेटर भी बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं। ये दो इक्वल पार्ट, दो बराबर भागों में पृथ्वी को बांटती है। यूं कहें भूमध्य रेखा भू के मध्य से गुजरती है, भू के मध्य से गुजरने के कारण भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो गोलार्ध में बांटती है। ये वाला गोलार्ध उत्तरी गोलार्ध कहलाता है, उत्तरी गोलार्ध कहलाता है।
जो नॉर्थ हेमिस्फीयर बोलते हैं इंग्लिश में, ये वाला भाग दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है, दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। उत्तरी गोलार्ध में एक एक डिग्री पर अक्षांश रेखा बनी होती है। तो ये एक डिग्री, फिर दो डिग्री, तीन डिग्री, एक एक डिग्री पर अक्षांश रेखा बनी। इसी प्रकार दक्षिणी गोलार्ध में भी एक एक डिग्री पर अक्षांश रेखा बनी होती है, एक एक डिग्री पर अक्षांश रेखा बनी होती है, एक एक डिग्री के कोण पर अक्षांश रेखा बनी होती है। अक्षांश रेखा कुल कितनी होती है? तो सबसे पहले प्रश्न आएगा अक्षांश, अक्षांशों की संख्या, अक्षांशों की संख्या कितनी हो, संख्या पूछेगा। पृथ्वी पर या ग्लोब पर कुल कितने अक्षांश होते हैं या अक्षांश रेखा कितनी होती है। तो हमें सबसे पहले अक्षांशों और अक्षांश रेखा में अंतर पता होना चाहिए। अक्षांश और अक्षांश रेखा, पहले अक्षांश हमें पृथ्वी पर ग्लोब पर, तो ग्लोब पर है भूमध्य रेखा, ये आपका नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश है, नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश। इसी प्रकार नीचे दक्षिण में नब्बे डिग्री दक्षिणी अक्षांश है। नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश को उत्तरी ध्रुव बोलते हैं, नॉर्थ पोल, और इसको बोलते हैं दक्षिणी ध्रुव को साउथ पोल बोलते हैं, दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव ये बिंदु में आते हैं, उत्तरी बिंदु है ये दक्षिणी बिंदु। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव अक्षांश में तो आते हैं लेकिन अक्षांश रेखा में नहीं आते, ये अक्षांश बिंदु हैं। तो कुल अक्षांशों की संख्या तो है एक सौ इक्यासी, और इसमें दो अक्षांश बिंदु हैं, अक्षांश बिंदु दो, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ये अक्षांश रेखा में नहीं आते, अक्षांश बिंदु है। अगर रेखा की परिभाषा की बात करें, रेखा किसे कहते हैं, रेखा किसे कहते हैं, रेखा की परिभाषा है दो बिंदुओं को मिलाने वाली, दो बिंदुओं, ये ए बिंदु, दो बिंदुओं को मिलाने वाली आकृति को क्या बोलते हैं, रेखा बोलते हैं। तो ये दो या सिंगल बिंदु है, उत्तरी ध्रुव सिंगल बिंदु है, दक्षिणी ध्रुव सिंगल बिंदु है, ये अक्षांश रेखा या अक्षांश वृत्त में नहीं आएंगे। तो अक्षांश की कुल संख्या एक सौ इक्यासी है, अक्षांश बिंदु दो है। ये अक्षांश रेखाओं की संख्या, यहाँ से ये आप, आपकी जो रेखा है ये बनती है, ये रेखा रेखा बन रही है। इसी प्रकार नीचे भी ये रेखा बन रही है। ये उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में की संख्या उन्यासी और दक्षिणी गोलार्ध में भी, दक्षिणी गोलार्ध में भी इनकी संख्या उन्यासी और एक रेखा भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा या जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, इसकी संख्या एक। कुल इन सबको हम जोड़ें तो कुल अक्ष कुल अक्षांश रेखा की संख्या हो जाएगी, हम जोड़ेंगे तो एक सौ उन्यासी। इसमें माइनस दो कर देंगे, अभी हम इसको इसमें से माइनस कर देंगे, माइनस दो अक्षांश माइनस दो कर देंगे तो आ जाएगा एक सौ उन्यासी। तो अक्षांश रेखा की संख्या कितनी आएगी, अक्षांश रेखा की संख्या है, अक्षांश रेखा की संख्या है एक सौ उन्यासी, उन्यासी या उत्तरी गोलार्ध में और उन्यासी दक्षिणी गोलार्ध में और एक भूमध्य रेखा। इस प्रकार अक्षांश रेखा की संख्या एक सौ उन्यासी है और अक्षांशों की संख्या है एक सौ इक्यासी। अक्षांशों की संख्या है एक सौ इक्यासी और अक्षांश रेखाओं की संख्या है एक सौ उन्यासी। अब आती अक्षांश रेखा किस काम आती है?
अक्षांश रेखा किस काम आती है? अगला क्वेश्चन हमारा, अक्षांश रेखा किस काम आती है? अक्षांश रेखा किस काम आती है? तो अक्षांश रेखा का कार्य, अक्षांश रेखा का कार्य है तापमान भिन्नता ज्ञात करना, ज्ञात करना। ये अक्षांश रेखा का कार्य है तापमान भिन्नता ज्ञात करना। अब अक्षांशों की सहायता से तापमान भिन्नता कैसे ज्ञात करते हैं, इसको हम समझेंगे। ये भूमध्य जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, ये जीरो डिग्री आपकी अक्षांश रेखा है। ऊपर साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है। इस प्रकार नीचे साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा है। अक्षांश रेखा को कर्क रेखा भी बोलते हैं। उसी प्रकार दक्षिण अक्षांश रेखा को मकर रेखा भी बोलते हैं। सूरज की किरणें अधिकतम इक्कीस जून को कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है, कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है। इक्कीस जून को इक्कीस जून जून को कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है। इस दिन इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। फिर सूरज वापस सूरज वापस कर्क रेखा से कर्क रेखा से धीरे धीरे विषुवत रेखा की ओर बढ़ने लगता है, विषुवत रेखा के तरफ बढ़ने लगता है। और बाईस सितंबर या आसपास, इक्कीस बाईस सितंबर के आसपास ये कर्क रेखा पर सीधा चमक और फिर वापस से बाईस दिसंबर में सूरज दक्षिणी गोलार्ध में चला जाता है और मकर रेखा पर बाईस दिसंबर के समय बाईस दिसंबर के दिसंबर बाईस दिसंबर में सूरज मकर रेखा पर होता है। उत्तरी गोलार्ध में तो इस वक्त सर्दी पड़ती है और दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी पड़ती है। इसी चीज़ को हम विस्तार से नेक्स्ट क्लास में लेंगे। अभी हमारा मकसद केवल ये बताना है कि सूरज का अधिकतम रेंज यहाँ विषुवत रेखा से कर्क रेखा तक, विषुवत रेखा से कर्क रेखा तक ये जाता है। फिर इक्कीस जून को यहाँ सीधा चमकता है और इसी प्रकार वापस आता है नीचे बाईस दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में जाता है और मकर रेखा पर सीधा चमकता है। तो सूरज की अधिकतम रेंज साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य सीधा चमक पड़ती सूरज की किरणें। इस कारण क्षेत्र में इस क्षेत्र में गर्मी अधिक पड़ती है और इसे उष्णकटिबंध। हम आगे जाएंगे सूरज की किरणें पड़ेगी और गर्मी की मात्रा कम होगी। इसी प्रकार दक्षिणी गोलार्ध में भी सूरज की किरणें तिरछी पड़ेगी और दक्षिण और गर्मी की मात्रा कम होगी। तो इस प्रकार हम अक्षांशों के आधार पर अक्षांशों के आधार पर अक्षांशों की सहायता से अक्षांश रेखा रेखाओं की सहायता से सहायता से तापमान भिन्नता ज्ञात कर सकते हैं ज्ञात कर सकते हैं ज्ञात कर सकते हैं।
साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, यहाँ पर सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है। यहाँ सर्दी गर्मी समान पड़ती है, इसलिए इस क्षेत्र को कम शीतोष्ण कम शीत शीतोष्ण कटिबंध में मानते हैं। इस क्षेत्र का तापमान लगभग समान रहता है, यहाँ ज़्यादा सर्दी पड़ती ना ज़्यादा गर्मी पड़ती इस क्षेत्र में। इसी प्रकार दक्षिण में भी साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश जो ये क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र उत्तरी गोलार्ध में ये वाला क्षेत्र, और दक्षिण गोलार्ध में भी साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश वाला क्षेत्र, यहाँ सर्दी गर्मी समान पड़ती है। इस क्षेत्र को भी हम क्या बोलते हैं, क्षेत्र को भी हम कम शीतोष्ण कम शीतोष्ण उष्ण कटिबंध क्षेत्र बोलते हैं। यहाँ नब्बे डिग्री अक्षांश, साढ़े छियासठ डिग्री साढ़े छियासठ डिग्री से नब्बे डिग्री अक्षांश वाला ये वाला क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र, यहाँ पर सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है, सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है तो इस क्षेत्र में, और नीचे वाला इसी तरह नीचे वाला क्षेत्र यहाँ नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश से नब्बे डिग्री दक्षिण अक्षांश का क्षेत्र क्षेत्र में सर्दी बहुत अधिक पड़ती है, सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है, सर्दी अधिक पड़ती है, इसलिए क्षेत्र को शीत कटिबंध बोलते हैं, शीत कटिबंध बोलते हैं, तो भी शीत कटिबंध। तो सूरज की किरणें सीधी पड़ती है, क्षेत्र में गर्मी अधिक पड़ती है, क्षेत्र में सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है, वहाँ सर्दी पड़ना प्रारंभ हो जाती है। तो अक्षांश रेखा की सहायता से हम याद कर सकते हैं कि भूमध्य रेखीय प्रदेशों में गर्मी अधिक पड़ेगी, तो हम भूमध्य रेखा से दूर जाएंगे, भूमध्य रेखा से दूर जाएंगे, ध्रुवों की ओर बढ़ेंगे, ध्रुवों की ओर बढ़ने से गर्मी मात्रा कम होती जाएगी। ये अक्षांश रेखा की सहायता से हम तापमान भिन्नता ज्ञात कर सकते हैं। इसी प्रकार आज हम बात करेंगे देशांतर रेखाओं की बात करेंगे, देशांतर रेखा की बात करेंगे। देशांतर रेखा, देशांतर रेखा का कार्य समय मापन में काम आता है और अक्षांश रेखा कार्य अक्षांश स्थिति तथा तापमान भिन्नता ज्ञात करने में काम आता है और देशांतर रेखा का जो कार्य है देशांतर स्थिति व समय मापन में काम आता है। ग्लोब पर उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली, यानी ग्लोब पर उत्तरी ध्रुव को, सपोज उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल को साउथ पोल से, साउथ दक्षिणी उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, काल्पनिक रेखा ग्रीनविच रेखा भी बोलते हैं, ग्रीनविच विच रेखा का एक नाम और है जीरो डिग्री देशांतर रेखा, यामोत्तर यामो यामोत्तर रेखा भी बोलते हैं इसको, और प्रधान देशांतर रेखा भी बोलते हैं। बहुत नाम है, प्रधान देशांतर रेखा, जीरो डिग्री देशांतर रेखा, रेखा यामोत्तर रेखा, प्रधान देशांतर रेखा। ये उत्तर से दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा का कार्य बताया मैंने समय मापन में। अब इनकी संख्या कितनी है, इनकी संख्या कितनी होती है वो कैसे समझेंगे, इसके लिए हम एक किताब होती ना, किताब के बीच में फोल्डिंग दो भाग होते हैं। ये वाला भाग हमने माना ये है जीरो डिग्री देशांतर, और ये वाला, ये दो भाग हैं, ये है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर और ये वाला भाग है एक सौ अस्सी डिग्री पश्चिमी देशांतर। एक सौ अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर और एक सौ अस्सी पश्चिमी देशांतर दोनों एक ही रेखा है। खास बात क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर व एक सौ अस्सी डिग्री पश्चिमी देशांतर दोनों एक ही रेखा है, दोनों दोनों एक ही रेखा है, एक ही रेखा है। ये एक सौ अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर और एक सौ अस्सी डिग्री पश्चिमी देशांतर। जैसे कोई बुक है, बुक है, इससे कोई बुक है, ये बुक को बंद कर देंगे, वापस बुक को फोल्ड करने कर देंगे, ये दोनों सिरे क्या हो जाएंगे, ये वाला सिरा, ये वाला सिरा, बुक को मिला देंगे और बेलनाकार शेप में ले लेंगे, दोनों एक ही सिरे जुड़ जाएंगे आपस में, तो एक ही है। इस प्रकार इस गोलार्ध में अक्षांश सॉरी देशांतर रेखा की संख्या एक सौ अस्सी है और इसमें भी कितनी है, एक सौ अस्सी है। तो कुल देशांतरों की संख्या कितनी हुई, एक सौ अस्सी डिग्री पूर्वी गोलार्ध में और एक सौ अस्सी पश्चिमी गोलार्ध में, तो देशांतरों की कुल संख्या हुई तीन सौ साठ। तो देशांतर हाँ या देशांतर वृत्त, मानचित्र पर हमें रेखा की तरह नजर आएगी और जो ग्लोब पर देखेंगे तो देशांतर वृत्त के रूप में नजर आते हैं। दोनों एक ही चीज़ है। की कुल संख्या तीन सौ साठ है, साठ देशांतर। संपूर्ण पृथ्वी को तीन सौ सात देशांतर रेखाओं में विभाजित किया गया है। कार्य, इसका कार्य समय मापन करने में काम आता है। समय मापन में समय मापन में कार्य काम आता है।